हम आप सब वानरवीरों के आभारी हैं तुन सुन्दर आपने बाली की विशाल सेना की शक्ति को कम करके हमारे उत्साह को बढ़ाया है इस कश्रे हमें नहीं आपके सखा वीर हनुमान को है यदि वीर हनुमान आपके साथ ना होते तो वानर राज वाली के भय से कोई भी वानरवीर आपके पास भी ना आता ये तो सत्य है गुनसुंदर हनुमान के बिना हम कुछ ना कर पाते हनुमान तो हुमारे लिए भगवान के वरदान के समान नहीं सुभीर नहीं ऐसा कहकर तो आप मुझे लज्जित कर रहे हैं हम अपने में और आपके इन वानर वीरों में कोई भेद नहीं समझते हैं हम भी आ समझते हैं अंजनी पुत्र केशरी नंदन सूर्य शिष्य रूद्रावतार हनुमान साधारन वानर नहीं हो सकते मैं समझ गया आप मेरा उत्साह बढ़ा कर मुझसे कोई बड़ा काम करवाना चाहते हैं क्यों मैं सत्त कह रहा हूं न जामवंद जी हाँ हनुमान इस समय तुम्हें एक महान कारे करना है रणाम पालक पिता पावंदियों अई श्मान भव हनुमान अब मेरे लिए क्या अग्या है राक्षोस राज रावन ने स्वर्ग पर आकरमन करने की योजना बनाई है वो किसी भी समय स्वर्ग पर आकरमन कर सकता है स्वर् बढ़ दिन बंदिन बढ़ती जा रही ए सुना है की वो स्वर्ग वीजे की नई शक्ति प्राप्त कर चूका है इसलिए हमारे चिंता बढ़ती जा दिया है आप चिंता ना करें पवन्द्यव मैं आपकी अवश्य पूरी करूँगा आप ते वल मुझे रावन के आग मन की पूर्व सूच ना दीजिए रावन की रख्षसी सेना को स्वर्गलोग के द्वार में प्रवेश करने भी नहीं दूगा वो किसी भी शनाकरमन कर सकता है हनुमान वो अपनी वरदानी शक्ती से अपनी सेना को आकाश में पहुचा देगा और स्वेम स्वर्ख पर तूट पड़ेगा और अब तो उसके दोनों पुत्र मेगनाद और अक्षे भी उसके साथ है रावन के पुत्र हाँ सुग्रीव राव भूपवन सुत हनुमान की वीर हनुमान की जए यदि बोलना ही है तो आप सब लोग मेरे साथ बोलिए जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम